नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है उत्तर प्रदेश करंट अफेयर सीरीज़ में। और इस सीरीज़ में हम उत्तर प्रदेश से संबंधित विशेष समसामयिक विषयों पर चर्चा करेंगे जो उत्तर प्रदेश के सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होगा। और तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे इस वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें ताकि हमारा मनोबल बढ़े और हम ऐसे ही और वीडियोज़ को आप तक पहुंचाते रहें। तो चलते हैं आज के इस सीरीज़ के पहले प्रश्न पर। तो पहला प्रश्न है हमारा कि राष्ट्रमंडल संसदीय संघ भारत क्षेत्र का सातवां सम्मेलन उत्तर प्रदेश में कहाँ आयोजित किया गया? तो ऑप्शंस हैं हमारे पास कानपुर, लखनऊ, प्रयागराज या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा लखनऊ। राष्ट्रमंडल संसदीय संघ यानी कि कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री यूनियन भारत क्षेत्र का सातवां सम्मेलन लखनऊ उत्तर प्रदेश में शुरू किया गया और इसका, इस सम्मेलन का उद्घाटन लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला द्वारा किया गया। इस सम्मेलन का मुख्य विषय विधायक या कानून निर्माताओं की भूमिका पर रहा और इसमें प्रतिनिधियों यानी कि जो विधायक हैं उनके बजटीय प्रस्तावों और उनकी छानबीन के लिए विधायकों की क्षमता निर्माण और विधान कार्य पर विधायकों के फोकस पर फोकस को बढ़ाने पर चर्चा की गई। चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है हमारा कि उत्तर प्रदेश में पुलिस आयुक्तालय यानी कमिश्नरेट प्रणाली शुरू की गई किन स्थानों पर? गोरखपुर, लखनऊ, नोएडा, लखनऊ, कानपुर और लखनऊ या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा नोएडा और लखनऊ। उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल ने राज्य की राजधानी लखनऊ और नोएडा के लिए पुलिस व्यवस्था का आयुक्तालय प्रणाली को मंजूरी दे दी है और यह प्रणाली आयुक्त के रूप में यानी कमिश्नर के रूप में तैनात पुलिस महानिरीक्षक यानी आईजी रैंक के आईपीएस अधिकारियों को आधिकारिक यानी कि मजिस्ट्रियल शक्तियाँ प्रदान करेगा और ये जिम्मेदारियाँ उनको अतिरिक्त रूप से देगा। आयुक्तालय प्रणाली में पुलिस आयुक्त यानी कमिश्नर ऑफ पुलिस एक एकीकृत पुलिस कमांड संरचना का प्रमुख होगा जो शहर में सुरक्षा व्यवस्था, सुरक्षा बल के लिए जिम्मेदार होगा और और राज्य सरकार के प्रति जवाबदेही उसकी होगी। कार्य इस कार्यालय में यानी कमिश्नरेट कार्यालय में, आयुक्तालय कार्यालय में मनिस्ट्री मजिस्ट्रियल शक्तियाँ भी हैं जिसमें रेगुलेशन, नियंत्रण और लाइसेंस प्रदान करने संबंधी शक्तियाँ निहित होगी। इसके अतिरिक्त देखा जाए तो बिहार, मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर के केंद्र शासित प्रदेश और अन्य पूर्वोत्तर राज्यों में लगभग सभी राज्यों में एक आयुक्तालय प्रणाली है ही है। अभी उत्तर प्रदेश में दो स्थानों पर हुई, नोएडा और लखनऊ में आयुक्तालय प्रणाली को शुरू किया गया।
चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है हमारा कि भारत में 10 और आर्द्र भूमि को रामसर स्थल में घोषित किया गया, इनमें सबसे अधिक स्थल कहाँ घोषित किया गया? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, राजस्थान। तो इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो केंद्रीय पर्यावरण मंत्री ने घोषणा की कि रामसर कन्वेंशन द्वारा संरक्षित स्थलों के लिए भारत में 10 और आर्द्र भूमि जोड़ी गई है और इसमें उत्तर प्रदेश में छः रामसर स्थलों को जोड़ा गया है। सबसे अधिक इसमें दस में से छः कहाँ जोड़े गए? उत्तर प्रदेश में जोड़े गए। और उत्तर प्रदेश में कौन-कौन से स्थान जोड़े गए? इसमें नवाबगंज, पार्वती आगरा, समन, समसपुर, सांडी और सरसाई नावर, ये सब दलदलीय क्षेत्र हैं, आर्द्र भूमियाँ हैं, जो कि दस में से छः जिनको रामसर कन्वेंशन में जोड़ा गया। और अन्य जो रामसर भूमियाँ हैं जिसमें नंदूर माधेश्वर महाराष्ट्र का ये पहला रामसर स्थल बना और इसके साथ साथ केशोपुर मियाँ, ब्यास संरक्षण रिजर्व और नंगल ये पंजाब में बनाए गए। इसके साथ ही हम देखते हैं कि उत्तर प्रदेश में अब आर्द्र भूमियों की संख्या कितनी हो गई है? सात आर्द्र भूमियों की संख्या हो गई है। वर्तमान में अभी भारत में कितनी आर्द्र भूमियाँ हो गई हैं? इकतालीस रामसर आर्द्र भूमियाँ हो गई हैं। तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है हमारा कि बहादुरपुर और खेड़ी वीरन भारत के पहले मॉडल खेल गांव बने, निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, गुजरात। तो इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश। बहादुरपुर और खेड़ी वीरन देश में खेल संस्कृति विकसित करने के लिए प्रबंधन प्रौद्योगिकी संस्थान गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में, में भारत का पहला मॉडल खेल गांव को तैयार करने के लिए चुना गया और आदर्श खेल गांव कार्यक्रम के तहत गैर सरकारी संगठन यानी कि एनजीओ जिसका नाम है खेल जीवन का तरीका, उसके सहयोग से प्रबंधन प्रौद्योगिकी संस्थान खेल और संस्कृति विकसित करेगा और जुड़वा गांवों में खेल साक्षरता को वृद्धि, खेल साक्षरता में वृद्धि भी करेगा। तो अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में कहाँ जानवरों के लिए भारत का पहला युद्ध स्मारक स्थापित किया गया? ऑप्शन है लखनऊ, मेरठ, गोरखपुर, रामपुर। तो इसका आंसर होगा मेरठ। उत्तर प्रदेश का मेरठ शहर कुत्तों, घोड़ों, खच्चरों सहित सेवा जानवरों के लिए भारत के पहले युद्ध स्मारक की मेजबानी करेगा और यह स्थान जानवरों के योगदान और वीरता के लिए खुद को समर्पित करेगा, जिन्होंने कारगिल युद्ध के दौरान कश्मीर में युद्ध विराम संचालन और युद्ध के दौरान सेना की मदद की है। इस स्मारक में कुत्तों, हैंडलर, घोड़ों और खच्चरों के नाम सेवा संख्या के साथ ग्रेनाइट की पट्टिका पर स्मारक के रूप में अंकित किए जाएंगे। तो किस शहर में इसको स्थापित किया जा रहा है? मेरठ में, जो कि भारत का पहला युद्ध स्मारक होगा जिसमें जानवरों को लेकर श्रद्धांजलि अर्पित की गई है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है हमारा कि उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम ने उत्तर प्रदेश में महिला यात्रियों की सुरक्षा को देखते हुए किस हेल्पलाइन सेवा को शुरू किया है? ऑप्शन है निर्भया, दामिनी, सम्मान या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दामिनी। उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम ने उत्तर प्रदेश में महिला यात्रियों की सुरक्षा को देखते हुए दामिनी हेल्पलाइन सेवा शुरू की। निर्भया योजना के विस्तार के रूप में इस हेल्पलाइन का एक यूनिक नंबर सब्सक्राइब किया गया और इसे उत्तर प्रदेश के लखनऊ में परिवहन मंत्री अशोक कटारिया ने शुरू किया था। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है हमारा कि किस राज्य की सरकार ने मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना शुरू की? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, इनमें से कोई नहीं। तो आंसर होगा आपका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना शुरू की, जो खेत में काम करने के दौरान मृत्यु या दिव्यांग होने वाले किसानों के परिवार को पाँच लाख रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान करेगी। और यह पहली बार है कि इस योजना में बाटीदारों को भी शामिल किया जाएगा, जो अन्य व्यक्तियों के क्षेत्र में काम करते हैं और फसल काटने के बाद फसल साझा करते हैं। इस यह योजना 18 से 70 वर्ष की आयु के किसानों और उनके परिवार के सदस्यों को कवर करेगी। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है हमारा कि तेईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2020 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? ऑप्शन है वाराणसी, लखनऊ, गोरखपुर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा लखनऊ। लखनऊ में राष्ट्र तेईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2020 का आयोजन किया जाएगा और युवा मामलों और खेल मंत्रालय और उत्तर प्रदेश सरकार ने संयुक्त रूप से लखनऊ के इंदिरा प्रतिष्ठान में इस महोत्सव की शुरुआत करने के लिए आयोजित किया है। और तेईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2020 की थीम क्या है? Fit youth fit India. Theme क्या है इसकी? फिट यूथ फिट इंडिया। और राष्ट्रीय युवा महोत्सव की शुरुआत उन्नीस सौ पचानवे में की गई थी और यह युवा आइकॉन स्वामी विवेकानंद की जयंती 12 जनवरी के इस स्मरण उत्सव के रूप में मनाया जाता है। तो कहाँ इस बार आयोजित किया जा रहा है? लखनऊ में। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है हमारा कि भारत कौन सा राज्य नागरिकता के लिए, भारत का कौन सा राज्य नागरिकता के लिए प्रवासियों को शॉर्टलिस्ट करने वाला पहला राज्य बना? ऑप्शन है बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, इनमें कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश नए नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के तहत नागरिकता के लिए पात्र पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से प्रवासियों को शॉर्टलिस्ट करने वाला पहला राज्य बना है। तो नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 में अधिनियम के रूप में बना था। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि द्विवार्षिक मेगा रक्षा प्रदर्शनी डिफेंस एक्सपो 2020 का ग्यारहवां संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? ऑप्शन है मेरठ, लखनऊ, गौतम बुद्ध नगर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा लखनऊ। उत्तर प्रदेश के सहयोग से रक्षा उत्पाद विभाग रक्षा मंत्रालय द्वारा आयोजित डिफेंस एक्सपो 2020 का ग्यारहवां संस्करण पहली बार 5 से 9 फरवरी 2020 तक लखनऊ, उत्तर प्रदेश में आयोजित किया गया और इसका मुख्य विषय रक्षा के डिजिटल परिवर्तन पर ध्यान केंद्रित करने के साथ साथ भारत उभरता रक्षा विनिर्माण हब भी था, यानी कि भारत में रक्षा संबंधी उपकरणों के बड़े पैमाने पर उपयोग को बढ़ावा देना इसका एक उद्देश्य भी था और इसके साथ साथ भारत की महत्वाकांक्षी योजना मेक इन इंडिया को भी एक स्वरूप प्रदान करना था। तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है हमारा कि कौन सा राज्य विद्युत विभाग के लिए प्रदर्शन विनियमन अधिनियम 2019 लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बना? तो ये पहला राज्य बना उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में बिजली उपभोक्ताओं को समय पर और परेशानी मुक्त सेवा प्रदान करने के लिए उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने बिजली विभाग के लिए प्रदर्शन विनियमन अधिनियम 2019 लागू करने वाला पहला राज्य बना, जिसमें कुछ परेशानी होने पर और वह सुविधा उस परेशानी का निदान न होने पर मुआवजे के रूप में उपभोक्ताओं को कुछ धनराशि प्रदान की जाएगी। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है भारत ब्रिटेन द्विपक्षीय हवाई अभ्यास इंद्र हनु इंद्रधनुष वी के पाँचवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? ऑप्शन है वायुसेना स्टेशन दादरी, वायुसेना स्टेशन हिंडन, वायुसेना स्टेशन आगरा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा वायुसेना स्टेशन हिंडन। भारत ब्रिटेन द्विपक्षीय हवाई अभ्यास इंद्रधनुष वी के पाँचवें संस्करण का आयोजन वायुसेना स्टेशन हिंडन उत्तर प्रदेश में किया गया। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि किसके नेतृत्व में राम मंदिर के निर्माण के लिए श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट का निर्माण किया गया? ऑप्शन है लाल कृष्ण आडवाणी, केशव अयंगार परासरन, मोहन भागवत या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा केशव अयंगार परासरन। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश में अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण की देखरेख के लिए एक ट्रस्ट का गठन किया गया और इसके बारे में संसद में घोषणा भी की। और किसके नेतृत्व में? केशव अयंगार परासरन के नेतृत्व में, यानी कि इस ट्रस्ट के हेड अध्यक्ष कौन है? केशव अयंगार परासरन। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि ऑपरेशन नकाइल उत्तर प्रदेश किस जिले में शुरू की गई? ऑपरेशन नकाइल उत्तर प्रदेश जिले के उत्तर प्रदेश में किस जिले में शुरू की गई? ऑप्शन है मेरठ, गाजियाबाद, वाराणसी, प्रयागराज। तो इसका आंसर होगा गाजियाबाद। गाजियाबाद पुलिस ने ऑपरेशन नकाइल शुरू किया, जिसके तहत सभी ऑटो ऑटो रिक्शा चालकों की पहचान को सत्यापित किया जाएगा और उन्हें चार अंकों का एक यूनिक नंबर आवंटित किया जाएगा, जिसे ऑटो में आगे पीछे और दाएं बाएं दोनों चारों तरफ उन अंकों को यूनिक नंबर्स को लिखना अनिवार्य होगा। तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है हमारा कि उत्तर प्रदेश के किस जिले के चारों रेलवे स्टेशन का नाम, चारों चार रेलवे स्टेशनों के नाम बदले गए? ऑप्शन है मुगलसराय, प्रयागराज, बस्ती, कौशाम्बी। तो इसका आंसर होगा प्रयागराज। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज के चार रेलवे स्टेशनों के नाम बदले गए, जिनका उद्देश्य प्राचीन शहरी पहचान को एक बार फिर से पुनर्जीवित करना है, उसकी प्राचीन पहचान को फिर से लोगों के सामने लेकर आना इसका एक उद्देश्य रहा। और ये चार स्टेशन कुछ इस प्रकार रहे कि इलाहाबाद जंक्शन का नाम बदला गया प्रयागराज जंक्शन, इलाहाबाद शहर अब प्रयागराज रामबाग हो गया, इलाहाबाद छोकी अब प्रयागराज प्रयागराज छोकी हो गया, प्रयाग घाट को अब प्रयागराज संगम के नाम से जाना जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है हमारा कि केंद्र सरकार ने सत्रह प्रतिष्ठित पर्यटन स्थलों की सूची में उत्तर प्रदेश के किन दो स्थलों को शामिल किया? ऑप्शन है ताजमहल और इमामबाड़ा, ताजमहल और फतेहपुर सीकरी, ताजमहल और सारनाथ स्तूप, या इनमें से कोई। तो इसका आंसर होगा ताजमहल और फतेहपुर सीकरी। भारत सरकार ने कुल सत्रह प्रतिष्ठित पर्यटन पर्यटन स्थलों की पहचान की है और इसमें शामिल हैं ताजमहल और फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश में, अजंता और एलोरा महाराष्ट्र में, हुमायूं का मकबरा, लाल किला और कुतुब मीनार दिल्ली में, आमेर का किला राजस्थान में, सोमनाथ और धौलावीरा गुजरात में, खजुराहो मंदिर मध्य प्रदेश में, हम्पी कर्नाटक में, महाबलीपुरम तमिलनाडु में, महाबोधि मंदिर बिहार में, काजीरंगा असम में और कुमारकोल केरल में। ये वो ये सत्रह पर्यटन स्थल हैं जो प्रतिष्ठित पर्यटन स्थलों की सूची में शामिल किए गए हैं। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है हमारा कि उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के युवाओं के कौशल विकास के लिए किस योजना की शुरुआत की? ऑप्शन है युवा विकास योजना, कौशल सतरंग युवा योजना, कौशल युवा योजना या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा कौशल सतरंग युवा योजना। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्य के युवाओं के कौशल विकास और रोजगार सृजन के लिए कौशल सतरंग सतरंग युवा योजना और शिक्षुता योजना की शुरुआत की है। कौशल सतरंग युवा योजना और शिक्षुता योजना की शुरुआत की है कौशल विकास के लिए। चलते हैं अगले प्रश्न पर कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा स्थापित टीम इलेवन का संबंध है। टीम इलेवन का संबंध है क्रिकेट टीम से, कोरोना वायरस से, महिला सुरक्षा से या इनमें से किसी से नहीं। तो इसका आंसर होगा कोरोना वायरस से। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने टीम इलेवन की स्थापना की है, जिसमें कोरोना वायरस के प्रसार से लड़ने के लिए कई अंतर विभागीय समितियों का गठन किया गया और प्रत्येक समिति का नेतृत्व राज्य के एक वरिष्ठ नौकरशाह यानी कि एक आईएएस रैंक के अधिकारी करेंगे और जबकि मुख्यमंत्री टीम इलेवन के प्रमुख होंगे। चलते हैं अगले प्रश्न पर कि किस राज्य सरकार ने आवारा गायों को गोद लेने के वाले, लेने वाले को प्रतिवर्ष नौ सौ रुपये प्रदान करेगी? प्रति वर्ष नौ सौ रुपये प्रदान करेगी, सॉरी, प्रति गाय नौ सौ रुपये प्रदान करेगी। यहाँ मिस प्रिंट है तो प्रति गाय नौ सौ रुपये प्रदान करेगी। ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात, बिहार। तो इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार आवारा गायों को गोद लेने वाले वालों को प्रति गाय या प्रति गौवंश नौ सौ रुपये प्रदान करेगी। और इसके लिए जो स्कीम या योजना शुरू की गई उसका नाम है मुख्यमंत्री बेसहारा गौवंश सहभागिता योजना। तो मुख्यमंत्री बेसहारा गौवंश सहभागिता योजना के अंतर्गत 109 करोड़ का बजट आवंटित किया गया और जिसमें प्रति गौवंश को गोद गोद लेने वाले के लिए 900 रुपया प्रदान किया जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है हमारा कि उत्तर पर, पद्मश्री से सम्मानित हिंदी साहित्यकार गिरिराज किशोर का निधन हो गया। वह किस शहर के निवासी थे? ऑप्शन है लखनऊ, कानपुर, प्रयागराज, वाराणसी। तो इसका आंसर होगा कानपुर। हिंदी उपन्यासकार और पद्मश्री से सम्मानित गिरिराज किशोर कानपुर, उत्तर प्रदेश के निवासी थे और गिरिराज किशोर को उनके उपन्यास पहला गिरमिटिया के लिए जाना जाता था, जो महात्मा गांधी के दक्षिण अफ्रीका में रहने पर आधारित था। उन्हें साहित्य अकेडमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था और वर्ष 2000 में व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया। फिर उसके साथ साथ 2002 में उन्हें छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय द्वारा भी एक मानद पीएचडी उपाधि देकर सम्मानित किया गया। तो ये थे आज की सीरीज के हमारे महत्वपूर्ण 20 प्रश्न और इसी प्रकार की सीरीज़ आपको हर रोज़ प्राप्त होगी, जिसमें 20 महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे उत्तर प्रदेश करंट अफेयर्स के। तो ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें, ताकि हमारा मनोबल ऐसे ही बढ़ता रहे और हम आपके सामने नए नए वीडियोज़ लाते रहें। धन्यवाद।